प्रमीला गांव से शहर आई थी और बारहवीं कक्षा की छात्रा थी। वो पढ़ने में बहुत मेधावी थी। school के सारे लड़के लड़कियां और टीचर उससे काफी प्रभावित थे। लेकिन एक दिन पूरे school को पता चला कि प्रमीला गर्भवती है। उस दिन क्या हुआ? क्या सबने गर्भवती स्कूल स्टूडेंट प्रमीला को अपनाया? ये जानने के लिए देखते हैं कहानी गर्भवती स्कूल स्टूडेंट। प्रमीला देखने में बहुत कुरूप थी, लेकिन वो पढ़ने में बहुत तेज थी। school के सभी लड़के लड़कियों को कुछ भी पूछना होता तो वे प्रमीला के पास जाते।
प्रमीला, देखो ना, ये मैथ हल नहीं हो रहा है। मैडम ने बताया था, लेकिन मेरे कुछ समझ ही नहीं आया।
अरे, ये तो बहुत आसान है, इसे ऐसे समझो, आर की बराबर वैल्यू ए के साथ है, आर इक्वल टू ए और बी। प्रमीला, मुझे ये इंग्लिश के वर्ड मीनिंग नहीं समझ में आ रहे हैं। आओ मैं बताती हूँ। इस तरह प्रमीला सब बच्चों को उनकी पढ़ाई में मदद करती। बच्चे और टीचर प्रमीला को बहुत पसंद करते थे, लेकिन कोई ये नहीं जानता था कि प्रमीला का घर कहाँ है और उसके माता पिता कौन है। school में जब भी पेरेंट्स मीटिंग होती तो प्रमीला की मौसी उसके साथ आती थी। धीरे धीरे कुछ महीने बीत गए। एक दिन प्रमीला school के लिए तैयार हो रही थी तो उसने खुद को आईने में देखा। हे भगवान, मेरा तो पेट बढ़ रहा है, कहीं मैं प्रेग्नेंट तो नहीं हूँ? अगर school में सबको पता चल गया तो मैं सबको क्या बताऊंगी? सब मेरे बारे में पता नहीं क्या सोचेंगे। उस दिन से प्रमीला बहुत परेशान रहने लगी। उसका पढ़ाई से मन हटने लगा। वो पढ़ी हुई चीजें भूलने लगी। वो बार बार अपने पेट पर हाथ फेर कर देखती कि उसका पेट कितना बढ़ा। प्रमीला, तेज बौछारे में कौन सा दृश्य बिंब है? मैम, अभी कुछ याद नहीं आ रहा है। तुम्हें क्या हो गया है प्रमीला? तुम्हारा पढ़ने लिखने में मन क्यों नहीं लग रहा है? सॉरी मैम, मैं पढ़ने में मन लगाऊंगी और कल याद करके आऊंगी। लेकिन school से घर जाने के बाद प्रमीला का पढ़ाई में बिल्कुल भी मन नहीं लगता था। वो बस अपने कमरे में बंद होकर आईने में अपना बढ़ता हुआ पेट देखा करती और खूब रोती। रोने और परेशान होने के कारण प्रमीला दिन पर दिन दुबली होती जा रही थी। एक दिन क्लास में प्रमीला को चक्कर आ गया। क्लास के सारे बच्चे और टीचर उसे उठाकर कॉमन रूम में ले गए और पानी के छींटे मारकर उसे होश में लेकर आए। आह, मेरा सिर चकरा रहा है, मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा रहा है। घबराओ मत प्रमीला, हम तुम्हें डॉक्टर के पास ले चलते हैं। डॉक्टर का नाम सुनकर प्रमीला डर गई और मन में सोचने लगी, कहीं मैं सचमुच प्रेग्नेंट हुई तो प्रिंसिपल मैडम को सच पता चल जाएगा और फिर पूरे school को पता चल जाएगा। नहीं नहीं, मैं डॉक्टर के पास नहीं जाऊंगी। प्रमीला ने प्रिंसिपल से कहा, नहीं मैडम, मैं डॉक्टर के पास नहीं जाऊंगी। तभी किसी ने पास के अस्पताल में फोन करके डॉक्टर को school में ही बुला लिया। डॉक्टर को school में देखकर, कोई बात नहीं प्रमीला, तुम डॉक्टर के पास नहीं जाना चाहती थी ना? देखो डॉक्टर साहब खुद तुम्हारा चेकअप करने आ गए, घबराओ मत, तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगी। डॉक्टर ने प्रमीला का चेकअप किया। चेकअप करने के बाद डॉक्टर ने प्रिंसिपल से कहा,
क्या ये बच्ची शादीशुदा है?
नहीं डॉक्टर साहब, ये तो बारहवीं की स्टूडेंट है, ये हमारे school के सबसे तेज बच्ची है, अभी तो इसे बहुत पढ़ना है, लेकिन आप ऐसा क्यों कह रहे हैं?
क्योंकि ये लड़की प्रेग्नेंट है।
क्या? प्रेग्नेंट? ये आप क्या कह रहे हैं?
मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ, ये लड़की चार महीने से प्रेग्नेंट है। इसे अपने खाने पीने का बहुत ध्यान रखना होगा और टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है, नहीं तो बच्चे की सेहत पर बहुत बुरा असर पड़ सकता है। अच्छा मैं चलता हूँ।
डॉक्टर के जाने के बाद ये बात पूरे school में फैल गई कि प्रमिला प्रेग्नेंट है। school के सभी टीचर और बच्चे उसे नफरत भरी नज़रों से देखने लगे। प्रिंसिपल ने बहुत ही रूखे स्वर में प्रमिला से कहा, प्रमिला, मैं तो तुम्हें बहुत अच्छी लड़की समझती थी, लेकिन तुम तो ठीक इसके विपरीत निकली। अब मैं समझी कि क्यों तुम्हारा पढ़ाई में मन नहीं लग रहा था, क्योंकि तुम्हारा मन तो कहीं और लग रहा था। तुम्हें ऐसी गंदी हरकत करते हुए शर्म नहीं आई। तुम्हारे कारण हमारे school की बहुत बदनामी हुई है। कौन है वो लड़का जिसका तुम पाप अपने पेट में लेकर school आती हो? प्रमिला रोते हुए बोली, मैडम, आप मुझे गलत समझ रही हैं। मैं ऐसी वैसी लड़की नहीं हूँ। चुप रहो, एक तो गलती करती हो, ऊपर से जबान चलाती हो। तुम्हारे जैसी लड़की के लिए मेरे school में कोई जगह नहीं है। तुम कल ही अपनी मौसी को लेकर school आना और अपना लिविंग सर्टिफिकेट ले जाना। बेचारी प्रमिला रोते हुए अपने क्लासरूम में आई और अपना school बैग उठाकर घर जाने लगी। उसे देखकर school के सभी लड़के लड़कियाँ हंस रहे थे। वो देखो, गर्भवती स्कूल स्टूडेंट।
इसमें इसकी कोई गलती नहीं, इसका पढ़ने में मन लगता ही नहीं था।
सभी ज़ोर ज़ोर से हंसने लगते हैं। प्रमिला अपना school बैग अपनी पीठ पर लाद कर भागते हुए school से बाहर आ जाती है। वो रास्ते भर रोती हुई जाती है और पैदल चलते हुए घर पहुँच जाती है। अरे प्रमिला बेटी, आज school में जल्दी छुट्टी हो गई क्या? तू इतनी जल्दी कैसे आ गई? रोज तो तू चार बजे आती थी, अभी तो दोपहर के दो बजे हैं। मौसी वो अच्छा बातें बाद में कर लेना, अब आई गई है तो गरम गरम खाना खा ले। मौसी ने प्रमिला को खाना निकाल कर दिया, लेकिन प्रमिला खाना नहीं खा रही थी। प्रमिला, क्या बात है, तू खाना क्यों नहीं खा रही है? प्रमिला फफक फफक कर रोने लगती है। मौसी ने उसे गले से लगाकर पूछा, क्या बात है प्रमिला, किसी ने कुछ कहा है क्या? प्रमिला ने रोते हुए मौसी को सारी बात बताई। मौसी, मैं गर्भवती हूँ, आज school में मुझे चक्कर आ गया था और मैं बेहोश होकर गिर गई थी। प्रिंसिपल मैडम ने school में ही डॉक्टर को बुला लिया और पूरे school को पता चल गया कि मैं प्रेग्नेंट हूँ। प्रिंसिपल मैडम ने कल आपको school बुलाया है। प्रमिला की बात सुनकर मौसी भी परेशान हो गई, लेकिन उन्होंने प्रमिला को ढांढस बंधाते हुए कहा, तू परेशान मत हो प्रमिला, तुझे school से कोई नहीं निकालेगा, मैं कल तेरे साथ school चलूँगी। दूसरे दिन मौसी प्रमिला के साथ school पहुँची। school में प्रिंसिपल मैडम के सामने, देखिए शोभा जी, प्रमिला गर्भवती है और ऐसी लड़की को हम अपने school में नहीं पढ़ने दे सकते। school में पढ़ने वाले दूसरे बच्चों पर बुरा असर पड़ेगा, इसलिए प्रमिला का नाम इस school से काटा जा रहा है। प्रिंसिपल मैडम, प्रमिला को school से निकालने से पहले इसकी सच्चाई तो जान लीजिए। कैसी सच्चाई? दरअसल प्रमिला ने दसवीं तक गांव में पढ़ाई की है। हमारे गांव में लड़कियों की बहुत ही कम उम्र में शादी कर दी जाती है। प्रमिला के माता पिता ने भी इसकी शादी कर दी थी। प्रमिला का बाल विवाह हुआ है। प्रमिला का बच्चा नाजायज नहीं है। लेकिन फिर प्रमिला आपके पास क्यों रहती है? ये अपने ससुराल में क्यों नहीं रहती? प्रमिला के ससुराल वालों की दहेज की कुछ डिमांड रह गए थे जिसे इसके माता पिता ने पूरा करने का वादा किया था, लेकिन उससे पहले एक हादसे में उन दोनों की मौत हो गई।
जिसके बाद प्रमीला के ससुराल वालों ने उसे घर से निकाल दिया। प्रमीला का कोई सहारा न होने के कारण मैं इसे अपने पास ले आई। इसके ससुराल वाले इसे हमेशा इसकी बदसूरती और दहेज के ताने दिया करते थे और मारते भी थे।
ओह आह उफ।
इसलिए मैंने प्रमीला को शहर लाना ठीक समझा। प्रमीला पढ़ने लिखने में बहुत तेज थी, इसलिए इसका नाम आपके school में लिखवा दिया। प्रमीला की पूरी कहानी सुनकर प्रिंसिपल मैडम का हृदय करुणा से भर गया। उनके मन में प्रमीला के लिए ढेर सारा प्यार उमड़ आया। उन्होंने प्रमीला के सिर पर हाथ फेरते हुए कहा, मुझे माफ कर दो प्रमीला, मुझे नहीं पता था कि तुमने इतनी छोटी सी उम्र में इतने दुख उठाए हैं। तुम्हें इस school से कोई नहीं निकालेगा। तुम खूब पढ़ो और अपने पैरों पर खड़ी हो जाओ, लेकिन उससे पहले मैं तुम्हारे ससुराल वालों को उनके किए की सजा दिलाऊंगी। प्रिंसिपल मैडम ने पूरे school को प्रमीला के जीवन के संघर्ष की कहानी बताई। सभी टीचर और बच्चों ने भी प्रमीला से माफी मांगी। उन सभी के दिल में प्रमीला के लिए इज्जत और बढ़ गई। प्रमीला अब रोज की तरह school आने लगी। अब उसका मन पहले की तरह पढ़ने में लगने लगा। इधर school की प्रिंसिपल और मौसी ने मिलकर प्रमीला के ससुराल वालों पर दहेज प्रताड़ना और घर से जबरन बाहर निकालने का केस किया, जिसके बाद पुलिस ने प्रमीला के ससुराल वालों को गिरफ्तार करके जेल भेज दिया। प्रिंसिपल मैडम, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। प्रमीला, तुम्हारे जैसी होनहार छात्रा की मदद करना मेरा फर्ज है, चाहे कितनी भी कठिनाइयां आए, किसी भी कीमत पर अपनी पढ़ाई मत छोड़ना। धीरे धीरे प्रमीला का बच्चा पेट में बढ़ता जा रहा था और उसकी पढ़ाई भी रफ्तार पकड़ रही थी। गर्भवती प्रमीला उसी हालत में school आती और खूब मन लगाकर पढ़ाई करती। धीरे धीरे बारहवीं की परीक्षा का समय भी नजदीक आ गया था। इधर प्रमीला के प्रसव का समय भी नजदीक आ रहा था। एक दिन प्रमीला रात में पढ़ाई कर रही थी। ओह, मेरे पेट में बहुत तेज दर्द हो रहा है। आह, उफ, ये दर्द तो बढ़ता ही जा रहा है। अब मैं क्या करूं? परसों मेरी बारहवीं की परीक्षा भी है। पढ़ाई में ध्यान लगाने की कोशिश करती हूँ। प्रमीला पढ़ाई करने की कोशिश करने लगी, लेकिन उसके पेट का दर्द बढ़ता ही जा रहा था। प्रमीला से दर्द बर्दाश्त नहीं हो रहा था। दर्द के मारे वो जोर जोर से चिल्लाने लगी। उसके चिल्लाने की आवाज सुनकर उसकी मौसी दौड़ी दौड़ी उसके कमरे में आई। क्या हुआ प्रमीला, क्या हुआ बेटी? मौसी, मौसी मेरे पेट में बहुत तेज दर्द हो रहा है। प्रमीला की मौसी उसे फौरन अस्पताल लेकर गई। अस्पताल जाकर प्रमीला ने एक सुंदर से बेटे को जन्म दिया। बेटे को जन्म देने के बाद प्रमीला फौरन परीक्षा की तैयारी करने लगी। तभी वहां डॉक्टर साहब आ गए।
इन्हें कुछ दिनों के आराम की जरूरत है, अभी इन्हें पढ़ाई नहीं करनी चाहिए।
प्रमीला बेटी, पढ़ाई बाद में कर लेना, अभी तू आराम कर। मौसी, परसों मेरी फाइनल परीक्षा है, मुझे पढ़ाई तो करनी होगी, मुझे सबसे अव्वल आना है। प्रमीला ने हॉस्पिटल में ही पढ़ाई जारी रखी और परीक्षा वाले दिन वो हॉस्पिटल से ही परीक्षा देने गई। प्रमीला अपनी गोद में अपने नवजात बच्चे को लेकर परीक्षा देने लगी। परीक्षा के बीच बीच में वो बच्चे को दूध पिलाती और साथ साथ परीक्षा भी देती। इसी तरह से प्रमीला ने अपनी पूरी परीक्षा दी। कुछ दिनों के बाद रिजल्ट आ गया और अपनी मेहनत के बल पर प्रमीला पूरे राज्य में अव्वल आई थी। उसे शहर के सबसे अच्छे कॉलेज में दाखिला मिल गया। इस तरह गर्भवती स्कूल स्टूडेंट प्रमीला ने कठिन समय में भी अपनी पढ़ाई जारी रख के सबके लिए एक मिसाल कायम किया।
कॉलेज की पढ़ाई पूरी करके प्रमिला ने बैंक में ऑफिसर पद में भर्ती के लिए प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी शुरू कर दी। कड़ी मेहनत के बाद प्रमिला की नियुक्ति एक सरकारी बैंक में मैनेजर के पद पर हो गई। समय के साथ प्रमिला का बेटा भी धीरे धीरे बड़ा होने लगा। वो अपने बेटे को भी पढ़ाई के लिए प्रेरित करती। सोना सिर्फ़ छह साल की थी जब उसके माता पिता एक एक्सीडेंट में मारे गए और तब से ही सोना की ज़िंदगी बद से बदतर होती चली गई। कहने को तो उसके चाचा चाची उसका ख्याल रखने के लिए उसे अपने साथ ले आए थे, लेकिन हकीकत इससे बहुत अलग थी। ये देखो, ये महारानी अब तक सो रही है। ए ए कामचोर, उठ जल्दी से, वरना तेरे हाथ पैर तोड़ दूँगी। च, चाची, बस अभी उठ रही हूँ। फ़ौरन उठकर खड़ी हो जा। आज पिंकू का बर्थडे है, हम सब पिकनिक पर जा रहे हैं। एक घंटे में निकलेंगे तो उससे पहले सबके खाने और ले जाने के लिए सैंडविच तैयार हो जाने चाहिए, समझी? चाची, मैं भी चलूँ क्या आपके साथ? कोई ज़रूरत नहीं है, तुझे पाल रहे हैं ये कम है क्या, जो अब तुझे घुमाने फिराने का भी ठेका ले लें हम। सोना के साथ हमेशा ऐसा ही होता था। सोना को हमेशा से घूमने और नई नई जगहें देखने का बहुत शौक था, लेकिन अपने माता पिता को खोने के बाद से ही सोना के शौक तो दूर की बात है, उसकी बुनियादी जरूरतें भी पूरी नहीं हो रही थी। सुन, ये सैंडविच यहाँ क्यों रखा है? चाची, ये एक सैंडविच मैंने अपने लिए रख लिया था। और ऐसा करने से पहले तूने मुझसे पूछना भी ज़रूरी नहीं समझा। अगर पूछ लेती तो शायद मैं ये सैंडविच तुझे खाने भी देती, लेकिन नहीं, तुझे तो बहुत अक्लमंद बनना है ना। ठीक है, अब तेरी सजा ये है कि जब तक हम लोग पिकनिक से वापस घर नहीं आ जाते तू भूखी रहेगी। ला ये सैंडविच मुझे दिलाकर, और रसोई में भी मैं ताला डालकर जाऊँगी। नहीं चाची, ऐसा मत करो, मैंने कल शाम से कुछ नहीं खाया है। सोना रोते हुए अपनी चाची से माफ़ी मांगती रही, लेकिन उसकी चाची का दिल नहीं पसीजा। सभी लोग सोना को घर में अकेला छोड़कर पिकनिक पर चले गए। घर की रसोई पर ताला था और न ही सोना के पास कुछ खरीदने के लिए पैसे थे। सोना रोती रही, लेकिन वहाँ उसकी सिसकियाँ सुनने वाला भी कोई नहीं था। रोते रोते कब उसकी आँख लग गई, खुद सोना को भी पता नहीं चला। कहाँ कहाँ गया वो सब? अरे लगता है वो सब सपना था, लेकिन वो जगह कितनी अच्छी थी। काश मैं वैसी ही जगह पर सचमुच जा सकती। सोना ये सब सोच ही रही थी कि अचानक उसे अपने हाथ के पास कुछ महसूस हुआ। उसने ध्यान से देखा तो वहाँ एक किताब रखी हुई थी, जो उसने इससे पहले कभी नहीं देखी थी। अरे ये ये किताब किसकी है? पिंकू की तो नहीं लग रही, और ये देखने में भी कितनी सुंदर है, लेकिन ये मेरे सिरहाने आई कहाँ से?
आ, इसे खोल कर देखती हूँ। इसे पढ़कर कुछ टाइम ही कट जाएगा, फिर शायद भूख भी ना लगे।
ऐसा सोचकर सोना ने उस किताब का पहला पन्ना खोला और उसे बड़े ही ध्यान से पढ़ने लगी। उस पन्ने पर एक बड़ी ही खास जगह के बारे में लिखा हुआ था।
ये किताब तो एक परीलोक के बारे में है, जहाँ सब कुछ ठीक वैसा ही है जैसा मैंने अपने सपने में देखा था। हम्म ये सब है तो अजीब, पर फिर भी बहुत मज़ेदार है।
सोना उस किताब को पढ़ती रही, लेकिन पहला पन्ना पूरा पढ़ते ही वो अचानक बेहोश हो गई और फिर कुछ ही मिनटों बाद जब उसे होश आया तो उसके आसपास सब कुछ बदल चुका था।
ये ये सब क्या है? हे भगवान, ये तो बिल्कुल वैसी ही जगह है जैसी मैंने अपने सपने में देखी थी। पर ऐसा कैसे हो सकता है? कहीं मैं फिर से सपना तो नहीं देख रही?
नहीं सोना, ये सपना नहीं, सच है। तुम हमारे परिलोक में हो। ये सारी बातें सोना से एक परी ने कही, जो उसके ठीक सामने ही खड़ी थी। सोना हैरान थी क्योंकि उस परी ने जो कुछ कहा वो बिल्कुल सच था।
अब आप कौन है? और वो किताब वो किताब कहाँ गई?
मैं एक परी हूँ, यही परिलोक मेरा घर है और वो किताब वहीं पर है और असल में तुम भी वहीं पर हो। यकीन नहीं होता तो ये देखो। इतना कहकर उस परी ने सोना की तरफ़ एक जादुई आईना बढ़ा दिया, जिसमें सोना अपने पुराने रूप और पुराने घर में ही थी और आराम से सो रही थी। वो जादुई किताब भी उसके पास ही थी।
ऐसा कैसे हो सकता है? मैं वहाँ और यहाँ एक साथ कैसे हो सकती हूँ?
जादू से कुछ भी हो सकता है सोना। वैसे वहाँ सिर्फ़ तुम्हारा शरीर है, असल में तुम यहीं पर हो। जब तक तुम यहाँ रहोगी तब तक उस दुनिया में तुम ऐसे ही सोती रहोगी। डरने वाली कोई बात नहीं है। तुम जब चाहे वहाँ पर वापस भी जा सकती हो। अब ये सब छोड़ो और ये बताओ कि क्या तुम यहाँ घूमना नहीं चाहोगी?
हाँ हाँ, क्यों नहीं, मुझे ये पूरी जगह देखनी है।
ठीक है, तो फिर चलो मेरे साथ, तुम्हारे लिए यहाँ बहुत कुछ है। उस परी ने सोना को पूरे परिलोक की सैर करवाई और फिर वो सोना को एक बड़े से महल में लेकर गई।
हम्म, कितना बड़ा महल है ये और कितना सुंदर भी है, लेकिन यहाँ रहता कौन है?
ये परी महल हमारे राजा जी का है, वो वहाँ पर उनका कमरा है।
अच्छा, तो चलिए ना, मुझे राजा जी से मिलना है।
हाँ, पर पहले तुम कुछ खा तो लो, तुम्हें भूख लगी होगी ना। परीलोक की खूबसूरती में सोना इस कदर खो गई थी कि उसे भूख का एहसास ही नहीं रहा। लेकिन फिर परी ने जब उसे खाने की मेज पर बिठाया तो उसकी आँखें चमक उठी।
हम्म, इतना सारा खाना, ये ये सब मेरे लिए है क्या?
हाँ, सब तुम्हारे लिए है, खाओ ना। उस दिन सोना ने कई सालों के बाद जी भर कर खाया और फिर
आह, thank you परी जी, सच में मजा ही आ गया। अब हम क्या करेंगे?
तुम्हें राजा जी से मिलना था ना, तो फिर चले। लेकिन रुको, तुम ये कपड़े पहनकर राजा जी के सामने नहीं जा सकती। इतना कहकर परी ने अपनी जादुई छड़ी घुमाई और इसके साथ ही सोना के फटे पुराने कपड़े एक सुंदर सी पोशाक में बदल गए। अब सोना भी बिल्कुल एक परी जैसी ही लग रही थी। हम्म, अब तुम राजा जी से मिल सकती हो। चलो मेरे साथ, और मेरी एक बात ध्यान से सुनो, राजा जी से अदब से बात करना, उनसे ऐसा कुछ मत कहना जिससे वो नाराज हो जाए। जी ठीक है, मैं ध्यान रखूंगी। इसके बाद वो परी सोना को राजा जी के कमरे में लेकर गई। वो कमरा बहुत ही बड़ा और शानदार था। ऐशो आराम की हर चीज थी उस कमरे में। सोना, तुम यहीं बैठकर इंतजार करो, राजा जी बस आते ही होंगे। अब मैं तुमसे थोड़ी देर में मिलती हूँ। इतना कहकर परी वहां से चली गई और सोना काफी देर वहीं इंतजार करती रही। फिर अचानक उसे कुछ हलचल सुनाई दी। क, कौन कौन है ये? आप हैं क्या राजा जी? सोना की बात का किसी ने जवाब नहीं दिया, लेकिन उसे एक विशाल कदकाठी वाली परछाई दिखाई दी। सोना समझ गई कि ये परिलोक के राजा ही हैं। सोना ने फौरन झुककर राजा जी का अभिवादन किया। राजा जी, मैं सोना हूँ। एक जादुई किताब मुझे यहाँ लेकर आई है। यहाँ सब कुछ बहुत अच्छा है और सब लोग भी बहुत अच्छे हैं। वो परी जी, उन्होंने मुझे कितने प्यार से खाना खिलाया, मुझे ये ड्रेस गिफ्ट की। सच में मुझे यहाँ आकर बहुत अच्छा लगा। लेकिन अब अब मुझे वापस जाना होगा क्योंकि मेरे चाचा चाची घर आने ही वाले होंगे। उनके आने से पहले मुझे वापस जाना होगा।
नहीं, तुम कहीं नहीं जाओगी, कभी नहीं जाओगी।
आप आपका चेहरा और और, और आपकी आवाज। नहीं नहीं, मुझे घर जाना है, अभी जाना है।
देखो, तुम रो नहीं, तुम जाना चाहती हो ना तो तो ठीक है, तुम जा सकती हो।
सोना बुरी तरह से डर गई थी क्योंकि असल में परिलोक का राजा एक राक्षस था जो देखने में बहुत ही भयानक था और उसकी आवाज भी बहुत डरावनी थी। सोना परिलोक में एक पल भी नहीं रुकना चाहती थी, वो बस रोए जा रही थी। राजा ने फौरन परी को बुलाकर सोना को वापस उसके घर भेजने का आदेश दिया। लेकिन लेकिन राजा जी, अगर सोना चली गई तो आपको उस जादूगर के श्राप से मुक्ति कैसे मिलेगी? श्राप? कैसा श्राप? ये कई साल पहले की बात है। एक बुरे जादूगर ने हमारे परिलोक पर हमला कर दिया था। उसने हमारी रानी परी और राजा जी को मार दिया। तब हमारे राजकुमार जी ने हिम्मत दिखाकर उस जादूगर का मुकाबला किया और उसे यहाँ से मार भगाया। लेकिन उस दुष्ट जादूगर ने जाते जाते हमारे राजकुमार जी को श्राप देकर एक राक्षस में बदल दिया, लेकिन वो इनका दिल नहीं बदल पाया। सच तो ये है कि आज भी अगर वो जादूगर परिलोक से दूर है तो वो इनकी वजह से ही है। अब यही हमारे राजा है, लेकिन ये मुसीबत में है। उस जादूगर के श्राप की वजह से ये धीरे धीरे बदलते जा रहे हैं और हमें डर है कि कहीं एक दिन वो श्राप इन पर पूरी तरह हावी ना हो जाए। मैं समझ गई परी जी, अब आप ये बताइए कि मैं आप लोगों की क्या मदद कर सकती हूँ?
वो जादुई किताब जो तुम्हें यहाँ लेकर आई, असल में वो किताब हमारी रानी जी की थी, जिसमें हमारे परिलोक का पूरा इतिहास और भविष्य दोनों लिखे हुए हैं और उसी किताब के अनुसार तुम्हें हमारे परिलोक की अगली रानी बनना है। क्या? मैं? नहीं नहीं, आपको जरूर कोई गलतफहमी हुई है। मैं मैं वो नहीं हूँ। नहीं सोना, उस किताब ने तुम्हें खुद ढूंढा है। इसका मतलब यही है कि हमारे परिलोक का भविष्य अब सिर्फ तुम्हारे हाथों में ही है। तुम एक पवित्र आत्मा हो और यही तुम्हारी सबसे बड़ी खासियत है। वो तुम ही हो जो हमारे राजा जी को इस भयानक श्राप से मुक्ति दिला सकती हो। सोना डरी हुई तो थी, लेकिन वो परिलोक और वहां के राजा की मदद भी करना चाहती थी, इसलिए उसने हिम्मत दिखाते हुए परिलोक के राजा से शादी के लिए हाँ कह दिया। और फिर ठीक वैसा ही हुआ जैसा कि उस परी ने कहा था। सोना और परिलोक के राजा की शादी होते ही बुरे जादूगर का श्राप टूट गया और राक्षस बन चुका परिलोक का राजा एक सुंदर नौजवान में बदल गया और सोना एक परी में। इसके साथ ही वो जादुई किताब सोना के असली शरीर के साथ परिलोक में आ गई। रानी जी लीजिए, इस किताब ने ही आपको चुना है और अब से ये आपकी ही है और अब से आप हम में से ही एक हैं। सोना ने उस किताब को माथे से लगाया और उसे अपने पास संभाल कर रख लिया। ये उसके दुखों का अंत तो था ही, साथ ही परिलोक के नए भविष्य की शुरुआत भी थी।
Please subscribe this channel.